Hello and welcome back to my channel guys. तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही स्पेशल एक रेसिपी लेके आ गया। तो आज मैं बनाऊंगी आप लोगों के लिए Mango Cake. और ये तो आम का सीज़न है और सीज़न का फल तो सभी का फेवरेट होता है, तो इसलिए मैं आप लोगों के लिए लेके आ गया Mango Cake Recipe. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और चैनल पर नया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए।
तो सबसे पहले मैंने इधर एक बाउल में थ्री स्पून दही ले रही हूँ और वन फोर्थ कप ऑयल, तो मैंने रिफाइंड ऑयल यूज़ किया हूँ। अब इन दोनों चीज़ों का मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और इसका जो मिश्रण होगा तो इस तरीक़े से मिक्स मिक्स करना है जो कि कोई भी दानादार चीज़ नहीं रहे, पूरा स्मूथ हो जाए। तो इस तरीक़े से मिक्स करना है। तो ये कंप्लीट हो चुके हैं। अब इधर मैं आम का आम पका हुआ आम था और उसको मैं छील लिया। छीलने के बाद मैं उसको छोटे छोटे टुकड़े में कट कर लिया और कट करने के बाद मैं उसका ब्लेंडर में अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। और उसी मिश्रण को मैं इधर जो दही और ऑयल की बैटर बनाई थी उसके साथ मैं दे के अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और पूरा इस तरीके से मिक्स करना है कि पूरा स्मूथ बैटर बने। अब इधर मैं एक कप जैसा चीनी चीनी ऐड किया और ये पिसा हुआ चीनी है, बस घर का नॉर्मल चीनी से मैं इसको अच्छी तरह से एक पाउडर बना के रखी थी, तो इसलिए वो एक कप मैं चीनी दे दिया। आप लोग चाय कप पे एक कप चीनी दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। और इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो आप लोग देख सकते हो मैं इसको कितना अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। अब इसमें मैं ऐड करूँगी, मैं एक कप जैसा मैदा ली हूँ, एक कप जैसा नहीं एक कप ही लिया हूँ मैदा। बस उसको थोड़ा थोड़ा करके ऐड करते जाऊँगी और फिर मिक्स करते जाऊँगी। तो आप लोग देख ही सकते हो। और आप लोगों के पास अगर मेज़रमेंट कप नहीं रहे तो आप लोग चाय कप पे आ, दो कप जैसा मैदा ले सकते हो या फिर बड़ा वाला कप से एक कप जैसा मैदा ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो लास्ट में मैं सारी मैदा ऐड किया। ऐड करने के बाद मैं इसमें दूध ऐड किया क्योंकि बैटर बहुत ही थिक हो जा रही थी इसलिए। तो इस तरीक़े से तो इधर मैंने I mean मेरा लगा है हाफ कप जैसा दूध लग चुके हैं। तो अब इन सारे चीज़ों को मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद एक अच्छा खासा बैटर बना लूँगी। तो देख ही सकते हो बैटर कितना सुंदर बन के रेडी हो चुकी है। अब इसमें मैं एक चम्मच बेकिंग पाउडर और हाफ चम्मच बेकिंग सोडा ऐड करूँगी और ऐड करने के बाद मैं इसको और एक बार बैटर के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। और ये अब हल्के हाथों से मिक्स करना चाहिए क्योंकि बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर वगैरह है, नहीं तो बाद में केक हमारा फूलेगा नहीं। तो बैटर मेरा परफेक्ट बन के रेडी हो चुके हैं। अब बैटर का जो कलर है बहुत ही I mean colour ही नहीं दिख रही है ऑरेंज का कलर, तो इसलिए मैं येलो फूड कलर यूज़ किया। तो बस तीन ही ड्रॉप दिया हूँ और देने के बाद मैं इसको हल्के हाथ मिक्स कर लिया।
तो बैटर पूरा परफेक्ट कंप्लीट हो चुकी है। अब इधर मैं केक टिन को रेडी कर लूँगी। तो इधर मैं एक एल्यूमिनियम का केक टिन लिया हूँ, उसमें मैं अच्छी तरह से ऑयल दे के ऑयल को ग्रीस कर लूँगी चारों साइड से। फिर उसके हिसाब से मैं एक वाइट पेपर सा नॉर्मल वाइट पेपर कट कर ली थी, उसको बिठा के इस तरीक़ा से मैं उसके ऊपर भी ऑयल दे के ग्रीस कर लूँगी। तो हम लोगों का होममेड Butter Paper भी रेडी हो चुके हैं और केक टिन भी रेडी हो चुके हैं। अब इसमें मैं केक का बैटर को डाल दूँगी और डालने के बाद मैं थोड़ा टैप कर लूँगी।
तो टैप करने से क्या होगा, कोई भी अगर एयर्स बबल रहेगा तो सारे निकल जाएगा। और इधर मैं दस मिनट पहले ही कढ़ाई को प्रीहीट होने के लिए दी हूँ और गैस के ऊपर I mean gas on करके तो कढ़ाई के अंदर मैं एक प्लेट रख दी थी। ये प्रीहीट हो चुके हैं। अब इसके अंदर मैं केक टिन को बैठा के इसको ढक दूंगी लगभग थर्टी या फोर्टी फाइव मिनट तक।
तो फोर्टी फाइव मिनट हो चुके हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ केक कैसा कुक हुआ है। तो आप लोग देख ही सकते हो केक बहुत अच्छी तरह से कुक हो चुके हैं। और टूथपिक से मैं चेक किया तो टूथपिक पूरा क्लीन निकल गया। तो केक बहुत ही अच्छी तरह से कुक हो चुके हैं। तो मैं इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा कर लिया और ठंडा करने के बाद मैं इसको आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो कुछ नहीं, बस मैं इसका साइड को थोड़ा छुड़ा लिया नाइफ से। छुड़ाने के बाद मैं एक प्लेट भी उठा कर केक टिन के ऊपर फिर उसको डीमोल्ड कर लिया। और डीमोल्ड करने के बाद मैं इसका नीचे साइड का जो पेपर थे पेपर छुड़ा लूँगी तो इस तरीक़ा से। और इसका कलर जो आया है बहुत ही सुंदर और खूबसूरत देख रही है, आप लोग देख ही सकते हो। और कितना सॉफ्ट और स्पंजी बना है आप लोग देख सकते हो, बहुत ही सॉफ्ट बना है। तो चलिए काट के दिखाती हूँ अंदर का स्ट्रक्चर इसका कैसा बना है। तो मैं इसका डेकोरेशन I mean decorate करूँगी, तो इसलिए मैं इसको थ्री लेयर में कट कर लूँगी इसलिए। तो आप लोग देख ही सकते हो मैं एक नाइफ़ लिया हूँ और एक बार नाइफ़ को थोड़ा थोड़ा करके इसका राउंड घुमा लेना चाहिए, काटना नहीं है, राउंड घुमा लेना चाहिए। इसका एक I mean line टान लेना चाहिए। फिर उसके हिसाब से सेकंड टाइम उस लाइन के I mean उस लाइन के पास पास उसको I mean knife को घुमाना चाहिए। तो केक बहुत ही सुंदर बन के रेडी हो चुके हैं। तो आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताना, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो please like share comment and subscribe करना मत भूलिए। And thank you for watching my video.